बड़ी खबर गो फर्स्ट एयरलाइंस से। कर्ज में, कर्ज के संकट में फंसी गो एयर फर्स्ट एयरलाइंस की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही। रेगुलेटर DGCA ने एयरलाइंस का लाइसेंस रद्द करने की धमकी दे दी है। DGCA ने एयरलाइंस से पूछा है कि उसका लाइसेंस रद्द नहीं करने की वजह बताएं कि क्यों ना उसका लाइसेंस रद्द कर दिया जाए। इससे पहले DGCA ने टिकट बेचने पर एयरलाइंस को रोक दिया था। कई ट्रैवल एजेंट और सर्विस प्रोवाइडर भी गो फर्स्ट के खिलाफ एनसीएलटी में जाने की तैयारी कर रहे हैं। इन सभी का गो फर्स्ट पर करीब 900 करोड़ रुपए का बकाया है। सर, क्या गो फर्स्ट का लाइसेंस रद्द होने के करीब पहुंच गया है?
कल काफ़ी महत्वपूर्ण बैठक थी गो फर्स्ट के भविष्य को लेकर भारत के उड्डयन मंत्रालय में, और DGCA की तरफ से काफ़ी सख्ती दिखाई गई इस मामले पर। जैसा हमने कल अपनी चर्चाओं में कहा था कि गो फर्स्ट की गो फर्स्ट एयरलाइंस धीमे धीमे डूबने की तरफ बढ़ रही है, खिसक रही है और उसे उबरने में भी फिलहाल कोई संभावना नहीं दिखती। इसलिए एनसीएलटी में चल रही कार्रवाई, जहां गो फर्स्ट पूरी पेशबंदी में है कि उसे किसी तरह से एनसीएलटी से एक मॉरिटोरियम मिल जाए जिससे कि उसकी मौजूदा एसेट्स, लाइसेंसेज हैं वो बचाए जा सके, उसकी उम्मीद बनती नहीं दिखाई दे रही। DGCA ने, ने गो फर्स्ट के को लाइसेंस कैंसिल करने की या रद्द करने की चेतावनी दी है। लाइसेंस रद्द होने की परिस्थिति है कि अगर कोई कंपनी लंबे समय तक अपने जहाज नहीं उड़ा पा रही है तो सबसे पहले उसकी बुकिंग बंद होती है, बुकिंग बंद होने के बाद उसके लाइसेंस को कैंसिल या सस्पेंड कर दिया जाता है। और अगर गो फर्स्ट का फ्लाइंग लाइसेंस या गो फर्स्ट को मिला हुआ लाइसेंस कैंसिल या सस्पेंड होता है तो तत्काल गो फर्स्ट को मिलने वाले पार्किंग लॉट्स और जो इंफ्रा और जो इंफ्रास्ट्रक्चर सुविधाएं एयरपोर्ट्स पे मिलती हैं, चेक इन काउंटर, वो भी बंद हो जाएंगे। DGCA की तरफ से इस दबाव बनाने की दूसरी एक बड़ी वजह यह भी है कि DGCA पर एयरक्राफ्ट देने वाली जो कंपनियां हैं, जो गो फर्स्ट को एयरक्राफ्ट देने वाली कंपनियां हैं, वो दबाव बना रही हैं कि गो फर्स्ट को दिए गए एयरक्राफ्ट्स की को डी रजिस्टर किया जाए, यानी उन्हें कंपनी के, के, कंपनी के, के, के इस्तेमाल से बाहर किया जाए, क्योंकि अब कंपनी बैंकरप्ट हो चुकी है, उसने अपने आप को दिवालिया घोषित कर दिया है।
अगला सवाल सर मेरा उन्हीं कंपनियों पे था जो लेजर हैं, जो कंपनी को जहाज देती हैं, क्या पेशबंदी कर रही है वो नहीं?
दस और जहाज़ों की आ, की आ, का रजिस्ट्रेशन कैंसिल करने के लिए DGCA से अपील की गई है, क्योंकि इसकी वजह यह है कि एक कॉम्प्लिकेटेड बिजनेस है, जिसको बिजनेस में आ, एक एयरलाइंस को हर महीने जो लीज पर लिए गए जहाज़ हैं उनका किराया चुकाना पड़ता है, और अगर 10 दिन 15 दिन तक कोई एयर, एयरलाइंस पूरी तरह उसका पूरा फ्लीट ग्राउंड हो जाए तो जो जहाज़ किराए पर देने वाली कंपनी है उन्हें पता है कि अब कंपनी किसी भी स्थिति में उनके किराए का भुगतान नहीं कर सकती, और चूंकि कंपनी बैंकरप्ट है, पैसा नहीं है, इसलिए किराए का भुगतान होने में और भी ज़्यादा मुश्किल है। तो इसलिए जो लीज देने वाली कंपनियाँ हैं उन्होंने एनसीएलटी से भी और DGCA से भी ये कहा है कि टोटल सारे छत्तीस से छत्तीस जहाज़ों का की की लीज कैंसिल कर दी जाए और उन्हें डी रजिस्टर कर दिया जाए। और यही वो क्रंच मूवमेंट है, यही वो सबसे महत्वपूर्ण वजह है जहां से गो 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 एयर की या गो फर्स्ट की का भविष्य निर्धारित होगा, क्योंकि अगर इन इनके दबाव पर, क्योंकि इन इनके जहाज़ गो फर्स्ट ने ले रखे हैं, अगर इनके जहाज के दबाव पर जहाज़ की जहाज़ डी रजिस्टर होते हैं, इनका इस्तेमाल रुकता है, तो फिर गो फर्स्ट के लिए वापस उड़ान भरना मुश्किल होगा।
सर, इन लेजर्स के अलावा अगर मान लीजिए एयरलाइन एयर ये हवा जहाज़ देने वाली कंपनियों को छोड़ भी दें तो जो बाकी बकायेदार हैं, बाकी बकायेदारियां हैं, वो कैसे पूरी होंगी, उनका क्या होगा?
शुभम, चार तरीके के बकायेदारों का समूह गो फर्स्ट के पीछे पड़ा हुआ है। एक बैंकर्स हैं जो शायद एनसीएलटी के आने के फैसले का इंतजार करेंगे। दूसरे ऑपरेशनल क्रेडिटर्स हैं जिनमें कि तेल देने वाली कंपनियां, कैटरिंग सर्विसेज देने वाली कंपनियां, ग्राउंड मेंटेनेंस देने वाली कंपनियां, ये कब तक इंतजार करेंगे पता नहीं। इसके अलावा तीन और बेहद महत्वपूर्ण स्टेक होल्डर होते हैं जो एविएशन इंडस्ट्री में, उनका दबाव गो फर्स्ट पर ज़्यादा है। एजेंट्स का काफ़ी बड़ा हिस्सा है जिनका काफ़ी काफ़ी बड़ी देनदारी है गो फर्स्ट के ऊपर, क्योंकि ज़्यादातर कंपनियाँ बुकिंग करती हैं एजेंट्स के जरिए और एजेंट्स का पैसा बकाया है गो फर्स्ट के ऊपर जो उन्हें उन्हें गो फर्स्ट ने नहीं दिया है। और ऐसी समस्या हमने जेट एयरवेज के साथ देखी थी। दूसरा बड़ा हिस्सा जो है वो कर्मचारियों का है। कर्मचारियों की बकायेदारी, उनके उनके बकाये पर भी गो फर्स्ट ने भी कुछ नहीं कहा। गो फर्स्ट ने ने यह कहा है कि कंपनियां नहीं छोड़नी चाहिए, नोटिस पीरियड का सम्मान करना चाहिए, कंपनी उनके पैसे का की वापसी करेगी। दूसरा ये बड़ा हिस्सा है। और तीसरे जो बड़े बड़ा हिस्सा है वो अन्य क्रेडिटर्स का भी है, छोटे क्रेडिटर्स का भी है, जिनके बारे में भी कोई निस्तारण नहीं हो रहा। इसमें जो चीज़ स्पष्ट होकर नहीं आ रही है कि एनसीएलटी ने अभी तक इस पर फैसला नहीं सुनाया है, जबकि एनसीएलटी में पिछले महीने सुन, पिछले हफ्ते सुनवाई हो चुकी है इस पूरे मामले पर। सारी चीज़ें इस बात पर निर्भर हैं कि एनसीएलटी क्या फैसला देती है। गो फर्स्ट पूरी कोशिश कर रही है कि एनसीएलटी से उसे एक किस्म का मॉरिटोरियम, एक किस्म का स्टे मिल जाए तो ये तत्काल बनने वाले जितने दबाव हैं इन्हें रोका जा सकेगा। लेकिन इसके ठीक विपरीत जो भारत का रेगुलेशन रेगुलेटर है DGCA, वो गो फर्स्ट के के एयरलाइंस को लेकर लाइसेंस कैंसिल कर देता है और अगर लाइसेंस कैंसिल होता है तो फिर एनसीएलटी से मिलने वाले मॉरिटोरियम का भी कोई मतलब नहीं बचेगा।
एनसीएलटी ने एक और एयरलाइन स्पाइस जेट को भी नोटिस दिया है। लीज पर एयरक्राफ्ट देने वाली कंपनी एयर कैसल ने एनसीएलटी से कहा है कि स्पाइस जेट ने उसका पेमेंट डिफॉल्ट किया है और इस वजह से एनसीएलटी ने स्पाइस जेट को नोटिस दिया है। सर, ये किस संकट में फंसती दिख रही है स्पाइस जेट?
इस बात की संभावना थी शुभम की आ, जैसे गो फर्स्ट के आ, को आ, को जो बिजनेस में लॉस हो रहा है और गो वो फर्स्ट की एयरलाइंस बाजार में बंद हुई हैं, इसका फ़ायदा स्पाइस जेट को मिलेगा। पर स्पाइस जेट की वित्तीय समस्या पहले से चल रही, पिछले दो साल से स्पाइस जेट तरह तरीके की प्रबंधन, कॉर्पोरेट गवर्नेंस, फंड्स की समस्याओं के कारण परेशान है। पर यह खबर थोड़ी ज़्यादा चौंकाने वाली है। एयर कैसल ने कहा है कि एनसीएलटी ने उसके पेमेंट में डिफ़ॉल्ट किया है। ये भी वैसी ही कंपनी है जो किराया, जो अपने जो एयरक्राफ्ट किराए पर देती है। और इस डिफ़ॉल्ट के बाद हालांकि स्पाइस जेट का कहना है कि सामान्य प्रक्रिया है, लेकिन एनसीएलटी में एक कंपनी स्पाइस जेट के खिलाफ डिफ़ॉल्ट होने का मामला लेकर पहुंच गई है और वहां पहले ही एक एयरलाइंस अपने आप अपने आप के अपने आपको बैंकरप्ट डिक्लेयर कर चुकी है। ये डिफ़ॉल्ट होने का पहला अपने तरीके का पहला मामला है शायद जो जो स्पाइस जेट के खिलाफ गया है। और ये घटनाक्रम फिर बाजार में और भी ज़्यादा उथल पुथल मचाएगा एविएशन बाजार में, जहां वैसे भी ग्राहकों के लिए, यात्रा करने वालों के लिए विकल्प बेहद सीमित हैं। भारत में दो ही तीन एयरलाइंस हैं और अगर ये एक बड़ी एयरलाइंस संकट में है, दूसरी बड़ी एयरलाइंस मुश्किल में फंसती दिखाई दे रही है।